सो फोरम MKS में आपका स्वागत है। NEET 2023 वालों के लिए TOP MEDICAL COLLEGE की सूची यहाँ पर जारी हो चुकी है। सो अगर आप NEET 2023 में नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हो तो यहाँ पर ये आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी TOP MEDICAL COLLEGE है इंडिया की, तभी जाके यहाँ पर फायदा आपका होने वाला है। तो चलिए यहाँ पर देख लेते NEET 2023 MBBS दाखिले के लिए तैयारी कर रहे छात्र देखे भारत के TOP MEDICAL COLLEGE की सूची। और यहाँ पर प्रीवियस वीडियो में जो आपने कमेंट किए थे उनका रिप्लाई भी यहाँ पर आपको मिलने वाला है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर TOP MEDICAL COLLEGE की लिस्ट आपको दिखा देते हैं। उसके बाद आपने जो कमेंट किया था पिछले वीडियो में उन सभी का आंसर यहाँ पर आपको मिलने वाला है। सो प्रिय विद्यार्थियों, पहले तो ये सूचना आप देख लो इंपॉर्टेंट कि यहाँ पर NEET 2023 का फॉर्म आप फिलअप कर दो। पहले तो जो लास्ट डेट है वो 6 अप्रैल 2023 रहने वाली है, तो इससे पहले आपको फॉर्म अप्लाई कर देना चाहिए, रजिस्ट्रेशन आपको करवा लेना चाहिए। और यहाँ पर अब बात आती है कि नीट परीक्षा के लिए हर साल देश भर के करीब 18 से 20 लाख छात्र अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं। सारी जानकारी मिलेगी प्रिय विद्यार्थियों नीट से रिलेटेड, BSC NURSING से रिलेटेड। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा। तो चलो अब बात कर लेते यहाँ पर TOP MEDICAL COLLEGE की। सो ये लीजिए आपके सामने हाजिर है TOP MEDICAL COLLEGE की लिस्ट। अब यहाँ पर सबसे नंबर 1 पे है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था एम्स दिल्ली। इसके बाद यहाँ पर दिखा रखा है post graduate institute of medical education and research, यानी कि PGIMER, नाम आपने सुना होगा, काफी फेमस है। इसके बाद Christian medical college Vellore. Number 4 national institute of mental health and neuroscience, यानी कि NIMHANS Bangalore. Number 5 आपका जाना माना बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, यानी कि BHU Varanasi. और यहाँ पर आपको पता है कि BSC NURSING का कोर्स भी नीट के फॉर्म के माध्यम से होगा और MBBS का भी। इसी प्रकार आपके जिपमर में भी यही नियम लागू होगा। नंबर 6 पे आता है आपका Jawaharlal institute of post graduate medical education research, यानी कि जिपमर पांडुचेरी। तो ये भी आपके क्या है, टॉप मेडिकल। यहाँ से चाहे आप MBBS करो, चाहे आप BSC NURSING करो या फिर पैरामेडिकल का कोर्स करो, ये टॉप के कॉलेज है। यहाँ से अगर आप करते हो तो ऑब्वियसली बात है कि 100% आपकी जॉब लग जाएगी, क्योंकि वैल्यू ज़्यादा है यहाँ की। फिर आता है आपका संजय गांधी स्नातक आयुर्विज्ञान संस्था लखनऊ वाला। फिर आता है नंबर 8 पे अमृता विश्व नाम आपने सुना होगा। Number nine Shri Chitra Tirunal Institute for medical science. चाहो तो आप नोट भी कर सकते हो इनको ताकि आपको पता रहे, ये नॉलेज आप में होना चाहिए, क्योंकि कोई भी अगर पूछ ले तो आपको इमीडिएटली पता होना चाहिए, बताना चाहिए। कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज नंबर टेन पे। फिर आता है number eleven King George medical university Lucknow UP में, के जी एम यू भी इसको बोलते हैं। और यहाँ पर आपको पता है कि वी एस नर्सिंग का कोर्स भी कंडक्ट करवाता है, बट यहाँ पर अलग से एंट्रेंस एग्जाम होता है BSC NURSING के लिए। और नीट के लिए तो आपको पता है नीट का फॉर्म भरो और एमबीबीएस में यहाँ पर प्रवेश पाओ। अगला Madras medical college of government general hospital Chennai. फिर आता है लीवर ऑन पीत विज्ञान संस्था नई दिल्ली। फिर आता है सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज बेंगलुरु। फिर आता है श्री रामचंद्र इंस्टीट्यूट। अब आप बोलेंगे विद्यार्थी सर ये पूरा पीडीएफ हमको चाहिए, तो ऑब्वियसली बात है टेलीग्राम को फॉलो कर लो। टेलीग्राम का लिंक नीचे दे रखा है, वहां पर मिल जाएगा ये पूरा पीडीएफ आपको फ्री में। क्लियर। अब यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे थे सर हमको है ना ऑनलाइन तैयारी करनी है तो कैसे करें, तो उसका थोड़ा सा प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर आपके कमेंटों का रिप्लाई यहाँ पर मैं करने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, MKS academy जो ऐप है ये क्या करना है, DOWNLOAD कर लेना है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ पर नीट का रिजल्ट, आंसर की, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज वगैरह, फॉर्म वगैरह है ना, आंसर की, ये सब आपको बेसिक मिलता रहेगा, BSC NURSING के फॉर्म वगैरह। तो यहाँ से आप तैयारी भी कर सकते हो। अब कैसे करनी है, ये गूगल प्ले स्टोर पे आ जाना है, लिंक नीचे दे रखा है, नीचे ये अपडेट भी दे रखी है आपको कैसे आपको क्या करना है। सो बेसिकली अगर आपको नीट का या फिर BSC NURSING का ऑनलाइन कोचिंग लेना है तो ये व्हाट्सअप नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर eight three zero two one zero double five five eight, इन पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो, तो ऑनलाइन कोचिंग के बारे में सारी अपडेट आपको मिल जाएगी। सो फाइनली यहाँ पर हमने आपके कमेंट ओपन कर लिए। एम्स का जो वीडियो हमने अपलोड किया था उसको लेकर कुछ डाउट था विद्यार्थियों का, तो जूली का कहना है सर पैरामेडिकल एग्जाम का सेंटर कहाँ रहता है वेस्ट बंगाल में स्टूडेंट का, वही आपका जो मेन जो कैपिटल है कोलकाता वगैरह, ठीक है, यहाँ पर रहता है। किरण पैरामेडिकल के बारे में बताइए, तो पैरामेडिकल का भी देखो बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है ना, तो इसका वीडियो मैं बना दूंगा, चिंता मत करो आप, मैं आपके साथ हूँ, चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपकी सारी समस्या मैं कमेंट के माध्यम से देख रहा हूँ टाइम निकाल कर, ताकि आपका भविष्य बन सके। कुरेल मैम का कहना था sir BSc nursing online test का सेंटर झारखंड में कहाँ रहता है, आपका जो कैपिटल है बस वहीं पर रहता है, ठीक है।
आसिम अंसारी, क्वालिफिकेशन एडिट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, साइबर कैफ वाले से मिलो आप आसिफ अंसारी, ठीक है। आराधना साहू, सर एम्स में BSC NURSING करने के बाद जॉब भी मिल जाएगी, हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी, no tension. Amit Kumar, sir exam syllabus ग्यारहवीं का रहेगा या बारहवीं का? दोनों का रहेगा अमित, ठीक है, दोनों का। सुमित कुमार, सर ये फॉर्म सिर्फ गर्ल्स भर सकती है? देखो एम्स का जो BSC NURSING का है ना वो तो गर्ल्स ही भरेगी, एम्स BSC NURSING का गर्ल्स, ठीक है। बाकी एम्स पैरामेडिकल का बॉयज भर सकते हैं, ठीक है सुमित, पैरामेडिकल का भर सकते हो। सर झारखंड में BSC NURSING का फॉर्म कब निकलेगा? आपके मिड मई तक निकलेगा वहां पर, ठीक है। बाकी आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर ही रखा है, तो चिंता बिल्कुल भी मत करो आप। अलका गौतम, एम्स का BSC NURSING का फॉर्म यूपी भर बिल्कुल भर सकते हैं, एम्स का आराम से भर सकते हो आप। और जो एग्जाम आपका एम्स का होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, हिंदी और इंग्लिश, ठीक है, ठीक है अलका गौतम। हर विद्यार्थी कहाँ से हमारे लिए, हर विद्यार्थी का कमेंट यहाँ पर देखा जाएगा हमारे चैनल पे। एस बी राणा, बारहवीं में अट्ठावन है, एम्स फाइनल रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, बिल्कुल करवा सकते हो। एक वीडियो में सर बता नहीं करवा सकते हो, डोंट वरी, ठीक है। और सब्जेक्ट आपके होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश, ठीक है। चार सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश का नंबर ऐड करना है, बिल्कुल वो तो साइबर कैफ वाले कर देंगे, no tension. Khushi thank you. Abhay Chauhan, boys apply कर सकते हैं BSC NURSING के लिए तो ओनली गर्ल्स, पैरामेडिकल में अप्लाई कर सकते हो बे, ठीक है। दीपिका, सर फॉर्म की फीस कितना है? वीडियो में बताया था दीपिका मैंने, टू थाउजेंड के करीब है जनरल का, ओबीसी का, ठीक है। दीपिका BSC NURSING का टू थाउजेंड के करीब। वीडियो पूरा देखा करो, देखो काफ़ी जानकारी देते हैं, आपके कमेंटों का रिप्लाई भी देते हैं ना, तो देखा करो बस। Sudha Verma, sir BSc NURSING का एंट्रेंस एग्जाम इंग्लिश में होगा या हिंदी में? एम्स का तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, ठीक है सुधा वर्मा। अगला कमेंट, सर अटल बिहारी वाजपेयी का फॉर्म कब आएगा? ये आपके मिड मई तक आएगा, ठीक है। बाकी आपने कोर्स परचेज कर रखा होगा तो पता भी होगा। वैसे बहुत सारे कमेंट है विद्यार्थियों के, सर एम्स का पास करने के लिए कितने नंबर लाना होगा? वही सेवेंटी फाइव आपको लाना होगा। सो, इसके अलावा और भी कुछ डाउट है तो बताओ मेरे को, ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूं और आपके लिए कुछ कर सकूं मैं। बाकी आप ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हो तो यहाँ से आप जरूर करिए, नया बैच स्टार्ट है, व्हाट्सएप आप हमें कर सकते हो, यहाँ पर नंबर लिखे हुए इन पर।